Welcome to Stack Guruji. इस वीडियो में डिस्कस करेंगे पंचायती राज विभाग में जूनियर इंजीनियर के 1875 पद पर विज्ञप्ति आई थी, जहां पर जो गवर्नमेंट का बजट है 26,608 करोड़ का है और इसका जो टाइम पीरियड है 2020 से 2026 तक है, यानी कि जो 27,000 करोड़ का प्रोजेक्ट है उसमें तीन साल में ये पैसे खर्च करने हैं। अगर बात करें उत्तर प्रदेश में 75 ज़िले 821 ब्लॉक जिसमें की है, अगर ग्राम पंचायत की बात करें तो अंठावन हज़ार एक सौ अस्सी ग्राम पंचायत हैं और ग्रामों की बात करें तो लगभग एक लाख ग्राम है। कहाँ पे सिलेक्शन होगा, कौन से ऐसे ज़िले हैं जहाँ पर 70 से कम अंक पर भी सिलेक्शन होगा, यानी कि कट ऑफ की एक्सपेक्टेशन क्या बन सकती है, किन ज़िलों की मेरिट 70 से कम जाएंगी, कौन से ज़िले में ज़्यादा काम होगा, ज़्यादा काम यानी कि वहाँ पे बहुत ज़्यादा फंड आएगा, जैसे कि लखीमपुर, सोनभद्र, हरदोई, सीतापुर, प्रयागराज, ये वो ज़िले हैं जहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा काम मिलने वाला है। तो उसका भी अनुमान करेंगे कि आपको काम के अनुमान पे कितना आपको एक साल में काम मिलता है। जैसे कि यदि आपको एक साल में पाँच करोड़ का काम मिलता है तो आपके एक साल में दस लाख रुपए बन जाते हैं। वहीं एक साल में आपको तीन करोड़ का काम मिलता है तो साल भर में गवर्नमेंट से आपको छः लाख रुपए मिलेंगे। तो इसका भी पूरा कैलकुलेशन आपके सामने रिप्रेजेंट करेंगे। कौन से डिस्ट्रिक्ट में कम मेरिट बनेगी उसका भी ओवरव्यू दे सकते हैं, जैसे कि श्रावस्ती, संभल, महोबा, खीरी, जालौन, चंदौली, बलरामपुर जैसे जो ज़िले हैं वहाँ पे मेरिट कम बनेगी, उसको भी डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। साथ में कितने फॉर्म फिल हुए हैं पंचायती राज विभाग जूनियर इंजीनियर सिविल की। पहली चीज़ क्लियर कर दूं कि यहाँ पे हमें डिस्ट्रिक्ट वाइज अभी डिटेल्स नहीं मिले हैं, अभी पूरे उत्तर प्रदेश का डिटेल मिला है, वो भी अप्रॉक्सीमेट डिटेल मिला है। बाकी जैसे ही हमें डिस्ट्रिक्ट वाइज डिटेल मिलती हैं, कुछ ऐसे ज़िले ज़रूर पता चले हैं जहां पे जो फॉर्म है वो काफ़ी कम फिल हुए हैं, यानी कि एक ज़िले में फॉर्म की संख्या 250 से 300 मात्र हैं, पूरे ज़िले की मैं बात कर रहा हूं। तो कुछ ऐसे भी ज़िले हैं जहां के मेरिट हो सकता है 55-60 से भी कम जाए, तो ये आने वाले समय में पता चलेगा। बाकी जो एक्सपीरियंस वाले कैंडिडेट हैं उनका सिलेक्शन फेमस डिस्ट्रिक्ट में होगा, पॉपुलर डिस्ट्रिक्ट या हाईटेक सिटीज़ कह सकते हैं, जैसे लखनऊ, कानपुर, इलाहाबाद, वाराणसी, गोरखपुर, गाजियाबाद, नोएडा और आगरा जैसे जो ज़िले हैं वहाँ 75 से अधिक अंक है, तभी आपकी संभावनाएं ज़्यादा हैं। तो इसी चीज़ को इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हम पंचायती राज विभाग की वेबसाइट पे हैं। तो स्टार्ट करते हैं। आप इस वीडियो को फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पर विजिट किए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। आपके सब्सक्रिप्शन से हमें मोटिवेशन मिलता है, सपोर्ट मिलता है कि पंचायती राज विभाग से रिलेटेड कोई भी अपडेट हो सबसे पहले आपके साथ शेयर करें, साझा करें।
तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे सैलरी को लेकर, क्योंकि 1875 पद जूनियर इंजीनियर सिविल के हैं और इसमें जो हमें डाटा गिवन था यहाँ पर ऑफिशियल पीडीएफ में 26,608 करोड़। तो इस 26,608 करोड़ ये जो गिवन है इसके ऊपर कितनी सैलरी बनेगी, यानी कि इस पैसे को यदि गवर्नमेंट को तीन साल में खर्च करना है, मैं इसको मोटा-मोटा कैलकुलेशन के लिए सत्ताईस हज़ार करोड़ ले लेता हूँ। तो सत्ताईस हज़ार करोड़ को यदि इन्हें तीन साल में कंप्लीट करना है, एग्जीक्यूट करना है, तो सत्ताईस को हम तीन से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा नौ हज़ार करोड़। यानी कि एक साल में पूरे उत्तर प्रदेश के ग्राम पंचायतों में, यानी कि गांव में जो भी प्रोजेक्ट है पंचायती राज के, एक साल में नौ हज़ार करोड़ रुपए खर्च होने हैं। और नौ हज़ार करोड़ खर्च होने हैं। उत्तर प्रदेश में कुल जिलों की संख्या है पचहत्तर। मैं अभी कैलकुलेशन में सबको बराबर लेके चल रहा हूँ। मैंने आपसे शेयर किया जो बड़े ज़िले हैं जहाँ ग्रामीण एरिया ज़्यादा है, जैसे कि लखीमपुर, सोनभद्र, हरदोई, सीतापुर, प्रयागराज, वहाँ पर काम ज़्यादा होगा। वहाँ पे हो सकता है आपको साल भर में एक ज़िले में 120 करोड़ की जगह 160 करोड़, 170 करोड़ भी मिल सकता है। लेकिन हम एक कैलकुलेशन कर रहे हैं, एक अनुमान लगा रहे हैं कि एक उत्तर प्रदेश में कोई भी JE बनता है तो उसको अनुमानित कितना काम मिलेगा और उस काम के ऊपर कितनी सैलरी बनेगी जो गवर्नमेंट के द्वारा प्राप्त होगी। बाकी इसमें जो सेकंड टाइप से आप जो क्रिएट करेंगे वो आपका अ, अल-, अलग सीन है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमने निकाला तो यहाँ पर एक ज़िले में एक साल में 120 करोड़ रुपए आ रहा है और एक ज़िले में 120 करोड़ रुपए एक सौ एक साल में आ रहा है, तो 120 करोड़ पर एक ज़िले में टोटल पंचायती राज में 25 जूनियर इंजीनियर होंगे। तो इसको कैलकुलेट करने पर लगभग चार लाख अट्ठासी हज़ार, अ, चार करोड़ अट्ठासी लाख, यानी कि लगभग एक जूनियर इंजीनियर को पाँच करोड़ का एमबी बनाने को मिलेगा लमसम। और अगर वो जूनियर इंजीनियर पाँच करोड़ का एमबी बनाता है तो गवर्नमेंट के नॉर्म्स के अकॉर्डिंग उसको एक साल में दस लाख रुपए गवर्नमेंट से मिलेंगे। वही अगर ये जो बजट है इसको हमने तीन साल में कंप्लीट कराया, इसी बजट को अगर गवर्नमेंट पाँच साल में कंप्लीट करती है इस सत्ताईस हज़ार करोड़ को, तो अगर सत्ताईस हज़ार करोड़ को गवर्नमेंट पाँच साल में कंप्लीट करती है तो यानी कि पर ईयर जो आ-, आएगा इसमें चौवन सौ करोड़, यानी कि एक साल में चौवन सौ करोड़ रुपए खर्च होंगे। और अगर इसी चौवन सौ करोड़ को हम, हम पचहत्तर से डिवाइड कर दें, यानी कि एक ज़िले में जाएगा बहत्तर करोड़ रुपए, तो बहत्तर करोड़ रुपए में पच्चीस जूनियर इंजीनियर हैं, तो अगर सभी में बराबर बांटें तो लगभग तीन करोड़, यहाँ, यहाँ पे आ जाएगा दो करोड़ अट्ठासी लाख, तो लगभग तीन करोड़ का काम एक जूनियर इंजीनियर के पास जाएगा, यानी कि छः लाख रुपए एक साल में, छः लाख रुपए। यानी कि अगर ये प्रोजेक्ट, अ, पाँच साल का होता है तो यहाँ पर छः लाख रुपए, और यदि ये प्रोजेक्ट तीन साल में कंप्लीट होता है तो आपको यहाँ पे मिलेंगे लगभग दस लाख रुपए ये आपकी सैलरी हो गई मोटी मोटी। अब बात करते हैं कितने फॉर्म फिलअप हुए हैं। तो यहाँ पर जो फॉर्म का अनुमान है और जो पंचायती राज में अलीगंज लखनऊ से जो सूचनाएँ मिली हैं, वहाँ पर जो फॉर्म की संख्या है वो लगभग सत्ताईस हज़ार के आसपास फॉर्म आपके फिल हुए हैं। जी हाँ, लमसम सत्ताईस हज़ार आपके जो फॉर्म हैं वो फिल हुए हैं और ये सभी ज़िलों में हैं, मतलब पूरे उत्तर प्रदेश के पचहत्तर ज़िले मिला के हैं। कुछ ऐसे भी ज़िले होंगे जहाँ पर जो फॉर्म होंगे एक ज़िले में तीन तीन हज़ार फॉर्म फिल हुए होंगे और कुछ ऐसे भी ज़िले हैं जहाँ पर फॉर्म की संख्या ढाई सौ से तीन सौ मात्र हैं। और वो ज़िले मैंने आपके साथ शेयर किए, वो ज़िले हैं श्रावस्ती, संभल, महोबा, खीरी, जालौन जैसे जो ज़िले हैं उत्तर प्रदेश के, वहाँ पे फॉर्म काफ़ी कम फिल हुए हैं। वहीं अगर मैं बात करूँ कानपुर, लखनऊ, आगरा, मेरठ, इलाहाबाद, वाराणसी, गोरखपुर, गाज़ियाबाद, तो यहाँ पर जो फॉर्म है वो काफ़ी ज़्यादा संख्या में हुए हैं। और इन ज़िलों के जो मैं नाम ले रहा हूँ यही वो ज़िले हैं जहाँ पर जो मेरिट है 75 एंड अबव जाएगी और यहाँ पे जो संभावना है उन कैंडिडेट का होने का ज़्यादा है जो कैंडिडेट बीटेक किए हुए हैं और बीटेक के साथ साथ उनको तीन साल का एक्सपीरियंस है, तो उनको यहाँ पे वरीयता मिलेगी और उनके चांसेस हैं सिलेक्शन के बहुत ही ज़्यादा। कुछ अब हम इसमें बात करते हैं, कुछ हमने जो नॉर्म्स लिए हैं, जैसे कट ऑफ किस बेसिस पे प्रिपेयर कर रहे हैं, तो डिस्ट्रिक्ट वाइज पॉलिटेक्निक कॉलेज का डिटेल, बीटेक कॉलेज का डिटेल और ऑफिशियल डाटा। तो सबसे पहले जो एक्यूरेसी है हम आपको तब बता पाएँगे जब हमें ये चीज़ पता हो जाएगा कि डिस्ट्रिक्ट वाइज, ज़िले वाइज कितने फॉर्म फिलअप हुए हैं पर ज़िले। तो अभी हमने आपको बताया है कि लगभग पूरे उत्तर प्रदेश में Diploma इन Civil Engineering और बीटेक पे लगभग सत्ताईस हज़ार फॉर्म फिल हुए हैं पंचायती राज विभाग में, यानी कि सत्ताईस हज़ार फॉर्म फिल हुए हैं, जिसमें से अट्ठारह सौ पचहत्तर कैंडिडेट JE बन जाएँगे पीआरडी के अंदर। और मैं आपको एक और डिटेल साझा करता हूँ। टोटल ज़िलों की जो संख्या है वो पचहत्तर है, ब्लॉक की संख्या आठ सौ इक्कीस है, ग्राम पंचायत की संख्या अंठावन हज़ार एक सौ नवासी है और वहीं ग्रामों की संख्या लगभग अंठानवे हज़ार से एक लाख ग्राम की संख्या है। तो ये उत्तर प्रदेश के डिटेल्स हो गए। देखिए, जिन भी कैंडिडेट के पास एक्सपीरियंस है उनके सिलेक्शन होने की पॉसिबिलिटीज़ सबसे ज़्यादा है। अब हम बात करते हैं, यदि आपका सिलेक्शन होगा तो आपको पचास हज़ार रुपये, जी हाँ पचास हज़ार रुपये एज अ बैंक गारंटी आपको सबमिट करने होंगे पंचायती राज विभाग में। तो वो ज़िले जहाँ पर पचहत्तर परसेंट से ज़्यादा मेरिट जाएगी उनके एक बार मैं नाम मेंशन कर देता हूँ और इस आपके सामने वो क्राइटेरिया भी पेश करते हैं कि किस क्राइटेरिया के अकॉर्डिंग हम ये बता रहे हैं कि पचहत्तर से ज़्यादा जाएगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं Diploma और बीटेक या बैचलर इन आर्किटेक्ट आपने किया है सिविल इंजीनियरिंग में तो आप अप्लाई कर सकते हैं। तो ये मार्क्स का सीन है।
यदि आपने 41 से 80 परसेंट अंक लिए हैं तो जितने अंक होंगे उसके अकॉर्डिंग मिलेगा। यानी कि अगर आपने बहत्तर परसेंट अंक लिए हैं तो आपको बत्तीस नंबर, यदि आपने अठहत्तर परसेंट अंक लिए हैं तो आपको अड़तीस नंबर, यदि आपने अस्सी परसेंट अंक लिए हैं तो आपको चालीस में चालीस, यदि आपने पचासी परसेंट अंक है तब भी चालीस, और यदि आपके सत्तर परसेंट अंक है तो इस चालीस में तीस नंबर। मैं इस चालीस नंबर की बात कर रहा हूँ, आप समझ गए होंगे परसेंटेज का मामला। यदि आप डिग्री होल्डर हैं तो बीस नंबर, यदि आप Diploma होल्डर हैं तो आपको मिलेंगे दस नंबर। एक्सपीरियंस की बात करें, एक साल का एक्सपीरियंस में कोई अंक नहीं मिलेगा, एक साल से ज़्यादा हो जाएगा तो आपको दस नंबर, और उसके बाद अगर तीन साल से ज़्यादा है तो तीस नंबर। तो सबसे ज़्यादा पॉसिबिलिटीज उसकी होंगी जिसने BTech भी किया है और जिसने तीस नंबर भी लिया है और BTech में जिसके अस्सी परसेंट से ज़्यादा मार्क्स हैं। लेकिन ऐसे लोग काफ़ी कम होंगे। यदि आपने BTech किया है, अस्सी परसेंट से ज़्यादा अंक हैं, ऊपर से आपको तीन साल का एक्सपीरियंस है, तो आप ऑलरेडी किसी न किसी अच्छी कंपनी में अच्छे पद पर होंगे। तो अब बात कर लेते हैं किस डिस्ट्रिक्ट की हाई कट ऑफ रहने वाली है। तो मैं पांच आपको ऐसे डिस्ट्रिक्ट बता देता हूं जिसकी कट ऑफ काफ़ी ज़्यादा जाने की संभावना है। तो उसमें जो पहले नंबर पे जो नाम आएगा उसका है लखनऊ। जी हाँ, लखनऊ यानी कि प्रदेश की राजधानी लखनऊ का जो कट ऑफ है वो सबसे ज़्यादा रह सकता है। और लखनऊ के बाद नंबर आता है कानपुर का। लखनऊ, कानपुर, और कानपुर के बाद जो तीसरा नंबर है वाराणसी। वाराणसी के बाद जो नंबर आता है वो है प्रयागराज। और ये जो मैं डिस्ट्रिक्ट बता रहा हूँ इन सभी ज़िलों का जो कट ऑफ है वो अप्रॉक्सीमेटली आप मान के चलिए पचहत्तर से लेकर अस्सी, इससे कम नहीं बनेगा। जी हाँ, यदि आप इस सिनेरियो में आते हैं तभी इन डिस्ट्रिक्ट्स में आपका सिलेक्शन होगा, जिसमें गाज़ियाबाद और गोरखपुर इंक्लूडेड है। बाकी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आप किस ज़िले से हैं, आपके ज़िले के जो भी डिटेल्स होंगे एनालाइज करके आपके सामने रिप्रेजेंट करेंगे। तो बहुत ही आपसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ प्लीज़ आप अपने ज़िले का नाम कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन करें। बाकी जो भी आपके डिस्ट्रिक्ट से रिलेटेड जो डिटेल्स होंगी वो डिस्ट्रिक्ट करेंगे, आपके साथ शेयर करेंगे, साझा करेंगे। वहीं अगर हम बात करें कि किन डिस्ट्रिक्ट की कट ऑफ काफ़ी कम जाएगी, तो उन पांच ज़िलों के मैं नाम बता देता हूं जिनकी कट ऑफ लगभग पचपन से भी कम जाने की संभावना है। यानी कि यदि आपके अंक पचपन से भी कम हैं तब भी आपके सिलेक्शन होंगे। वो कौन से ज़िले हैं? तो वो ज़िले हैं, पहला नंबर पे नाम आता है श्रावस्ती। तो श्रावस्ती ज़िले के जो भी कैंडिडेट हैं उनके यदि कम अंक है तब भी उनके सिलेक्शन होने की जो संभावना है वो बहुत ज़्यादा प्रबल है और बहुत ही ज़्यादा है। उसके बाद नाम आता है संभल डिस्ट्रिक्ट का। तो संभल डिस्ट्रिक्ट की भी जो कट ऑफ है वो काफ़ी ज़्यादा कम जा सकती है। यहाँ से जो फॉर्म है वो भी अभी तक जो रेफरेंस है उससे सूचने के हिसाब से बहुत ज़्यादा कम फॉर्म फिल हुए हैं। महोबा, तो जो भी लोग महोबा डिस्ट्रिक्ट से हैं उनकी भी जो कट ऑफ है वो पचपन के आसपास ही बनने की संभावना है, पचपन साठ अंक। फिर खीरी डिस्ट्रिक्ट, खीरी डिस्ट्रिक्ट में भी सेम सीन रहेगा, जो महोबा में है वही खीरी में लगभग 55 से लेकर 60 के बीच में आपका सिलेक्शन हो जाएगा खीरी डिस्ट्रिक्ट में। तो यदि आप इन डिस्ट्रिक्ट से हैं तो आपके जो सिलेक्शन के चांसेस हैं वो काफ़ी ज़्यादा हैं। जालौन डिस्ट्रिक्ट, जालौन डिस्ट्रिक्ट के भी जो कट ऑफ है वो काफ़ी ज़्यादा कम बनेगी और जालौन के बाद नाम आता है बलरामपुर डिस्ट्रिक्ट। तो ये वो ज़िले हैं जिनमें जो कट ऑफ है 55 पर से भी नीचे बनने का अनुमान है, संभावना है और इसकी सीधे रीजन है ये नॉन फेमस डिस्ट्रिक्ट है। यहाँ पर जो फॉर्म है वो काफ़ी ज़्यादा कम संख्या में फिल हुए हैं। फिर यहाँ और हर डिस्ट्रिक्ट में 25 सीट भी हैं, तो जो पोस्ट है वो भी काफ़ी ज़्यादा है, जिससे आपकी संभावना ज़्यादा है। जो भी सेलेक्टेड होंगे उनको बैंक गारंटी सबमिट करना होगा पचास हज़ार रुपये का एज अ सिक्योरिटी डिपॉजिट, छः मंथ का एम्पैनलमेंट पीरियड होगा। बाकी इससे रिलेटेड आपकी जो भी क्वायरीज़ है, architect, architect engineering, consulting engineering, आपका क्या काम होगा, इससे पहले हमने आपको वीडियो बनाकर उसके बारे में भी अपडेट दिया है कि आपके वर्क क्या होंगे, वर्क प्रोफाइल क्या होंगे। बाकी फ्यूचर में आपको जो भी अपडेट आएगी पंचायती राज विभाग से, जूनियर इंजीनियर से रिलेटेड, आपके साथ शेयर करेंगे, साझा करेंगे। Okay friends, thank you.